बच्चों, नमस्कार। मैं आज आपके सामने मेरे द्वारा हिंदी आशुलिपि विषय पर लिखी गई पुस्तकों के बारे में बताना चाहूँगा। आपको पता ही होगा, मैंने इस विषय पर बारह पुस्तकें लिखी हैं। ये पुस्तकें उन बच्चों के लिए हैं जो हिंदी आशुलिपि सीखना चाह रहे हैं या जो सीख चुके हैं या जो अपनी स्पीड बढ़ाने की तैयारी कर रहे हैं। स्टेनोग्राफर्स के लिए भी बढ़िया किताबें हैं और जो बच्चे रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये मेरी किताबें बड़ी यूज़फुल सिद्ध हुई है। <clears throat> मेरी जो बुक्स है, आज की प्रणाली जो चल रही है, ऋषि हो, मानक हो और या जो भी बेस्ट प्रणाली हो, सभी के बच्चे इन पुस्तकों का उपयोग कर सकते हैं और सभी के लिए ये बिल्कुल रामबाण सिद्ध हुई है। अब मैं आपको एक एक किताबों के बारे में बता रहा हूँ। यह मेरी पुस्तक सबसे पहली पुस्तक है, परिष्कृत हिंदी आशुलिपि। इस पुस्तक के माध्यम से बच्चा हिंदी आशुलिपि की मतलब सीखने की प्रक्रिया इससे सीखी जा सकती है। ये किताब अपने आप में अद्वितीय बुक्स है। इसके माध्यम से बच्चे हिंदी शॉर्ट हैंड सीख कर अस्सी, सौ, एक सौ बीस की स्पीड आराम से बना सकते हैं। इस किताब को इतनी मेहनत करके बनाया गया है कि आधुनिक जितने भी शब्द चल रहे हैं, आधुनिक शब्दों का पूरा समावेश है। पुरानी किताबों में आपको पुराने शब्द, उर्दू बहुल शब्द मिलते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं मिलेगा। इसमें सारे के सारे लेटेस्ट वर्ड मिलेंगे। इसके साथ ही अंग्रेजी बहुल शब्द भी जो आजकल प्रचलन में आ गए हैं <clears throat> वो भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। इस किताब को बहुत ही सिस्टमेटिक वे में बनाया गया है। स्वर को अलग दिखाया गया है, उसके बाद व्यंजन को अलग दिखाया गया है, और इसके बाद जितना चैप्टर जो बनाया जा सकता था, जितनी तरीके से मॉडिफाइड किया जा सकता था, इसमें मैंने करने का प्रयास किया है। ये किताब बहुत ही उपयोगी है। कई आईटीआई में या कई संस्थानों द्वारा इसको, इसके द्वारा पढ़ाई की जा रही है। इसके बाद मैंने हिंदी आशुलिपि उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग एक बनाई है। ये पुस्तक भी अपने आप में बहुत अद्वितीय पिक्चर पुस्तक है। इसके अंदर जो पुस्तकें देखी है उसमें आप देखेंगे कि इसको दो पार्ट के अंदर मैंने बनाया है। एक पार्ट के अंदर जो मेरी पुरानी पुस्तक थी उसको रिवाइज़ किया है और इसके बाद जो दूसरी पुस्तक नई आउटलाइनें इसमें समाहित की गई है। ये पुस्तक भी अपने आप में बहुत ही उपयोगी पुस्तक है। इसके माध्यम से भी बच्चे अपनी गति बढ़ा सकेंगे।
ये मेरी पुस्तक हिंदी आशुलिपि उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग दो। ये पुस्तक पूर्णतया काट अक्षरों पर आधारित है। जैसे बैंक, बैंक से ब से काट के जिस तरीके से हमने बनाई है इसकी आउटलाइन, <clears throat> ढेर सारी आउटलाइन इसमें आपको मिलेगी। <clears throat> जैसे पार्टी, पार्टी की के आउटलाइन मिल जाएगी। ये किताब भी बहुत ही उपयोगी किताब है। इसके माध्यम से हज़ारों आउटलाइन बच्चे काट अक्षर की आउटलाइन बना सकते हैं। इसके साथ ही इसमें मैंने डिक्टेशन पैसेज भी दिए हैं, वो भी काफ़ी उपयोगी हैं। इसके द्वारा भी बच्चे अपनी गति बढ़ा सकते हैं। <clears throat> इसके बाद मैंने मेरी तीसरी पुस्तक, ये पुस्तक चाप, लूप्स और हुक्स के आधार पर बनाई है। ये किताब भी बहुत ही उपयोगी है और इस किताब के माध्यम से बच्चे अपनी डेढ़ सौ से ज़्यादा की गति बना सकते हैं। ये किताब भी बहुत ही उपयोगी किताब है। <clears throat> इसमें कई तरीके की आउटलाइन नई तरीके से ईजाद की है और इसके माध्यम से बच्चे अपनी गति बढ़ाने में पीछे नहीं रह सकते हैं। <clears throat> इसके बाद मेरी ये पुस्तक भाग चार है। इसमें एक ही शब्द को मैंने दो सौ, सवा दो सौ तरीके से चलाया है। जैसे आशा, आशा कर सकते हैं, आशा नहीं कर सकते हैं, आशा की जा सकती है। ये किताब पूरी फार्मूला टाइप है। आशा को हटा दो तो उसके बाद शामिल, शामिल कर सकते हैं। दो सौ, सवा दो सौ तरीके से किताब एक आउटलाइन चली है। उसी फार्मूले के आधार पर आप अपनी भी किताब, अपनी भी आउटलाइन बना सकते हैं। इसके बाद ही भाग दो में और भी ढेर सारी अन्य आउटलाइनें दी हुई है और इसके साथ ही आपको सौ शब्द प्रति मिनट गति के डिक्टेशन भी इस किताब में अवेलेबल हैं। ये मेरी किताब हिंदी आशुलिपि उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग पाँच है। ये पुस्तक डबलिंग प्रिंसिपल पर आधारित है। इसमें जितनी भी आउटलाइन बनी हुई है सब डबलिंग प्रिंसिपल के आधार पर बनाई है। इसमें भी हज़ारों आउटलाइन है। इसके साथ ही इसके अंदर आपको आउटलाइन भी मिलेगी, डिक्टेशन पैसेज भी मिलेंगे और डिक्टेशन पैसेज पैसेज की <clears throat> outline भी मिलेगी। ये किताब भी जो रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए ये किताब बहुत ही रामबाण सिद्ध हुई है। इसके बाद ये मेरी पुस्तक भाग छः। इस पुस्तक में आपने देखा होगा, अगर आप डिक्टेशन लेते हैं तो छोटे छोटे डिक्टेशन में अंग्रेजी बहुल शब्द आने लगते हैं। पहले हमारे ज़माने में अंग्रेजी बहुल शब्द नहीं आते थे, लेकिन आजकल अंग्रेजी बहुल शब्दों का बोलबाला हो गया है। इसमें ऐसे शब्दों का भी समावेश किया गया है जिसमें अंग्रेजी बहुल शब्द का <clears throat> प्रयोग हो। जैसे शब्द उदाहरण के लिए I I T, I I T Kanpur, I I T Bombay, हाँ इस तरीके की कई तरीके की आउटलाइन है जो आपको आराम से देखने को मिलेगी और हज़ारों आउटलाइन इसमें भी है। इसके साथ ही इसमें डिक्टेशन पैसेज भी है जो काफ़ी उपयोगी है। बच्चे इसका उपयोग कर अपनी गति में उत्तरोत्तर वृद्धि कर सकते हैं। इसके बाद मेरी किताब भाग सात, ये किताब स्टेनोग्राफर्स और रिपोर्टर्स के लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध हुई है। इसमें भी हज़ारों आउटलाइन दी हुई है, कम से कम पाँच हज़ार आउटलाइन होगी और इसके साथ ही डिक्टेशन पैसेज भी है। आउटलाइन अभी की लेटेस्ट से लेटेस्ट आउटलाइन आपको मिलेगी। अगर आप कोई आउटलाइन ढूँढने जाएँगे, किसी भी तरीके की आउटलाइन आपको इसमें अवेलेबल हो जाएगी। इसके बाद <clears throat> मेरी ये किताब भाग आठ, ये दो पार्ट में बनी हुई है। एक तो बच्चे जो लिखते हैं और जो गलतियाँ करते हैं, तो इसमें एक पार्ट मैंने जोड़ा है सामान्य अशुद्धियों से कैसे बचें। गलतियों के ऊपर मैंने काफ़ी इसमें लिखा है और समझाया बच्चों को, अगर आप गलतियाँ करते हैं तो इसमें आप गलतियाँ नहीं कर पाएंगे, इसको भी आप ध्यान रखें। इसमें भी कम से कम पाँच छः हज़ार आउटलाइन है और इसके साथ ही इसमें डिक्टेशन पैसेज भी है और बहुत ही एक से एक बढ़िया डिक्टेशन पैसेज है। ये मेरी भाग आठ पुस्तक है। इसके बाद <clears throat> उच्च गतिवर्धक वाक्यांश भाग नौ मैंने अभी लेटेस्ट निकाली है। ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की किताब है। इसमें बहुत ही बढ़िया बढ़िया आउटलाइन दी हुई है। करीब करीब ऐसा कोई शब्द नहीं मिलेगा जो बच्चों को किसी किताब में ढूंढना पड़े। सारी आउटलाइन आपको अवेलेबल हो जाएगी। इसके साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत से लोग मेरी इन किताबों की नकल कर करके पढ़ा रहे हैं। ऐसे बच्चों से आप सावधान रहें। इस किताब में जितना भी काम किया गया है सब मौलिक और स्वरचित काम है, किसी का लिया हुआ काम नहीं है इसके अंदर। बहुत से लोग मेरी आउटलाइनों को भ्रमित कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों से आप ध्यान रखें और सही किताबों का भी उपयोग करें। इसके बाद <coughs> मेरी ये किताब है <coughs> हिंदी आशुलिपि डिक्टेशन पुस्तिका। बच्चे जब शुरू में सीखते हैं शॉर्ट हैंड तो उनको शॉर्ट हैंड सीखने में बड़ी परेशानी होती है और डिक्टेशन लेने में छोटे छोटे डिक्टेशन नहीं मिलते हैं, तो इसमें बिल्कुल छोटे छोटे तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ अस्सी शब्द प्रति मिनट मिनट के डिक्टेशन भी दिए हुए हैं। इसके साथ ही दूसरे भाग में मैंने लेटर राइटिंग भी दी हुई है। ये किताब बहुत ही यूज़फुल किताब है बच्चों को डिक्टेशन लेने के लिए। इसके बाद मेरी जो किताब एक है, शब्द चिन्ह, शब्दाक्षर और वाक्यांश, ये किताब भी अपने आप में बहुत बढ़िया है। पूरे डिक्शनरी फॉर्म के अंदर शब्द चिन्ह दिए हुए हैं। इन शब्द चिन्हों के माध्यम से आप अपनी आउटलाइन बना सकते हैं, शब्दाक्षर बना सकते हैं। ढेर सारी आउटलाइन है। इसके पार्ट टू में और भी एडवांस फ्रेजेस दिए हैं जिनका उपयोग कर सकते हैं। आशा है बच्चे आप लोगों को ये मेरी किताबें पसंद आई होगी। अगर किसी बच्चों को किताबों की आवश्यकता हो तो मुझसे फ़ोन पर बात करके मंगा सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर नोट करें, <clears throat> nine four one four eight four two nine four nine. मेरा पता नोट करें, विजय चौहान, लेखक, seventy one Arihant Nagar, Kalka Mata road, Udaipur, Rajasthan <clears throat> three one three double zero one. Mobile number एक बार फिर से देखें, nine four one four eight four two nine four nine. आप अपना ऑर्डर इस मोबाइल पर मुझसे बात करके दे सकते हैं। धन्यवाद।